Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak. मैं हूं आपके साथ अरुणिमा द्विवेदी। मेरे साथ इस समय मौजूद हैं प्रवीण शर्मा जी और आज पूरे दिन हमने आपको एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से ये बताया है कि हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट एक बार फिर से जब जारी हुई तो कैसे SEBI chief Madhabi Puri Buch और उनके पति धवल बुच का नाम एकदम से अडानी घोटाले के साथ कनेक्ट किया जाने लगा। इस रिपोर्ट में आज हम बात करते हैं कि किस तरह से ये जो हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आई है इसका खंडन किया है IIFL ने, किस तरह से Blackstone ने इसके ऊपर सफाई दी है, क्या कुछ कहा है, ये सब कुछ इस रिपोर्ट में हम बताएंगे कि आखिर माधबी पुरी बुच और उनके पति धवल बुच का जो अडानी कनेक्शन रिसर्च रिपोर्ट बता रही है वो किस तरीके से नकार रही हैं ये एंटिटीज। प्रवीण जी से इसके ऊपर बात करेंगे।
जी।
सर, सबसे पहले 361 की तरफ से एक बयान जारी कर दिया गया है।
बिल्कुल। हम्म।
हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट की जो डिटेल्स हैं, जो दावे किए गए उसको नकार रही है।
हम्म। हम्म।
क्या है ये पूरे दावे, आ, क्या बयान इनकी तरफ से जारी किया गया जो नकार रहे हैं इन दावों को?
बिल्कुल, देखिए 361 जो वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी है उसको पहले IIFL वेल्थ मैनेजमेंट कहा जाता था, कंपनी थी, उसको उसका नया नाम ये है।
हम्म जी जी
इसका जो एक फंड है जो IP IP plus one fund, जिसको लेके हिंडनबर्ग ने आज जो विसल ब्लोअर्स के हवाले से अपनी रिपोर्ट जारी की है, उसमें जो कहा था कि माधवीपुरी बुच और उनके पति ने इस फंड में पैसा लगाया 2015 में, और बाकी जो पूरा एक उसकी वजह से आज पूरा एक तरह से हड़कंप मचा हुआ है सारे पूरे के पूरे बाजार में, बाकी सारी जगहों पे।
जी। हम्म। जी। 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 जी।
उसमें अब 361 का जो है वो बयान आया, उन्होंने अपनी सफाई दी है। उन्होंने कहा है कि ये एक रेगुलेटेड फंड है जो अक्टूबर 2013 में लॉन्च हुआ था।
हम्म।
ये 2013 से 2019 तक ये फंड ऑपरेट हुआ और IPE plus one fund ने अडानी ग्रुप की किसी कंपनी में पैसा नहीं लगाया, किसी अडानी ग्रुप की किसी कंपनी के शेयर में इस फंड का कोई इन्वेस्टमेंट नहीं था।
जी। हम्म। जी।
उन्होंने कहा कि इसका अधिकतम जो AUM है वो 48 मिलियन डॉलर पे रहा है मैक्सिमम, और इस फंड का 90% इन्वेस्टमेंट है वो बॉन्ड्स में रहा है।
हम्म। जी।
ये फंड पूरे नियम कायदे कानूनों का पालन करता है।
हम्म।
उन्होंने ये भी कहा है, इस फंड की तरफ से कहा गया है कि माधवीपुरी बुच और धवल बुच का इस फंड में का जो इनफ्लो है उसका डेढ़ परसेंट तक ही उनका इन्वेस्टमेंट इसमें रहा है। और फंड का जो कामकाज है, जो इन्वेस्टमेंट का तौर तरीका है, उसमें किसी इन्वेस्टर्स का आ, कोई दखल कभी नहीं रहा।
जी जी। हम्म।
तो ये एक बड़ी बात कही गई है।
नहीं रहा है। जी।
फंड अपने सारे जो जुरिस्डिक्शन के जो नियम कायदे हैं उनका पालन करता है।
हम्म। जी।
ये सारी बात उन्होंने कही है। और इस तरह से जो अडानी ग्रुप और जो माधवीपुरी बुच पे जो आरोप लगाए गए हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में, उसको खारिज एक तरह से इस फंड की तरफ से कर दिया गया है।
जी। हम्म। हम्म। जी, तो यानी 361 फंड सिरे से खारिज कर रहा है कि अडानी के साथ कोई भी कनेक्शन नहीं है, जबकि हिंडनबर्ग ने सर ये आरोप लगाया था, ये दावा किया है कि इस IIFL का जो है वो कनेक्शन अडानी के बड़े भाई के साथ है यहाँ पर।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो इस तरीके से ये एक बड़ा बयान है जो हम मान सकते हैं 361 का। लेकिन इसी के साथ Blackstone की तरफ से भी एक सफाई पेश की गई है।
हम्म।
Blackstone का भी जो है नाम हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट में एक बार फिर से आया। जब अडानी के ऊपर आरोप लगे थे तब भी Blackstone का नाम बहुत चर्चित रहा था, और आज माधबी पुरी बुच का भी नाम जब सामने आ रहा है तो कहीं ना कहीं Blackstone का नाम उठ के आ रहा है।
हम्म।
एक बड़ा आरोप हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट में इस पे लगाया गया, लेकिन अब Blackstone की तरफ से भी सफाई आ गई है। तो सर Blackstone ने क्या कुछ कहा है, क्या उसने अपने तरफ से बात रखी है, माधबी पुरी बुच से इस कनेक्शन को कैसे दूर किया है, ये आप हमारे दर्शकों को बताएं।
बिल्कुल, देखिए Blackstone ने क्या सफाई दी उससे पहले ये बताता हूँ आपको कि जो आईपीई प्लस वन फंड है वो किस तरह से अडानी और माधवीपुरी बुच इनको जोड़ता है।
हम्म, हम्म, जी।
जो आईपीई प्लस वन फंड है उसमें गौतम अडानी के जो बड़े भाई विनोद अडानी हैं उनकी कंट्रोल की जाने वाली कंपनी का एक फंड है ग्लोबल डायनेमिक अपॉर्चुनिटीज फंड, उसमें पैसा लगा हुआ, उस पैसे को आईपीई में जो इन्वेस्ट करके और वहां से उस पैसे को वापस लगाए जाने कंपनियों में, जो अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयरों में जो इन्वेस्टमेंट किया है, ये पूरा एक आरोप हिंडनबर्ग ने लगाया हुआ था और उस पे ही अब ये थ्री सिक्सटी वन का सफाई आई है कि ऐसी बातें सारी झूठी और निराधार हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी, ये दावा किया गया। जी। जी। हम्म। सफाई पेश की गई। जी, जी। जी।
अगर हम Blackstone की बात करें तो Blackstone एक PE फर्म है, ग्लोबल फर्म है, और उसका जो इंडिया में रीट को लेके वो स्पॉन्सर करती है, उनको मैनेज करती है, ऑपरेट करती है, उसमें वहाँ पे जो धवल बुच हैं वो senior advisor हैं 2019 से।
हम्म। जी। जी, जी।
अब इन्होंने ये कहा है, उसमें एक जो आरोप लगाया गया था वो ये लगाया गया था कि धवल बुच के पास इस काम को करने की कोई एक्सपर्टीज नहीं है, वो ना कैपिटल मार्केट में रहे ना वो रियल, real estate के कारोबार को में उनका कोई समझ है, तो क्यों उनको रखा गया उस पद पे, ये सवाल उठाया गया था।
नहीं है। जी। जी। जी, जी। हम्म, हम्म।
तो अब Blackstone ने जो सफाई दी है उसमें यह कहा है कि रीट और धवल बुच के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, वो कंपनी में 2019 से senior advisor हैं, कंपनी में वे कैपिटल मार्केट का हिस्सा नहीं रहे कभी भी।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और उन्होंने ये भी कहा है कि जो इनकी धवल बुच की अपॉइंटमेंट है वो SEBI chief Madhabi Puri Buch के SEBI chief बनने से पहले की गई है।
पहले हुई थी। जी, जी।
तो इसका मतलब यह है कि उनका, उनका एक, एक तरह से कहना है कि किसी तरह का फ़ायदा पहुंचाने या ऐसी सारी बातें गलत हैं।
जी। हम्म।
धवल बुच के बारे में ये भी कहा गया है Blackstone की तरफ से कि वो वहाँ प्रोक्योरमेंट और सप्लाई चेन को लेकर सलाह देते थे।
देते थे।
जी।
सर बड़ा बयान है क्योंकि आ, कहीं ना कहीं जो हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आई उसमें इस बात का दावा किया गया कि रेगुलेटरी नियमों में बदलाव किया गया था रीट्स को फायदा रीट्स को फायदा पहुंचाने के लिए।
जी।
तो कहीं ना कहीं ये जो सफाई आई ये बड़ी सफाई है क्योंकि कहा जा रहा है कि धवल बुच और रीट्स के बीच तो कोई संबंध ही नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
सर जिस तरीके से रेगुलेटरी नियमों को लेकर के जो आरोप लगाए गए, क्या इसको साफ करने की कोशिश की गई है यहाँ पर कि रीट्स का धवल बुच से कोई लेना देना नहीं है तो माधवी पुरी बुच को इन सब में ना घसीटा जाए या सेबी को इन सब में ना घसीटा जाए?
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल सही बात आप कह रहे हैं।
जी।
जिस तरह से सफाई आई है Blackstone की, उससे इसी चीज़ को स्थापित करने की कोशिश की जा रही है कि जो आरोप लगाए जा रहे हैं हिंडनबर्ग की तरफ से, वो कतई बेबुनियाद है, उनका कोई उनका कोई आधार नहीं है।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म।
और जो कहा गया है कि रीट्स में जो इस तरह के रेगुलेटरी फेरबदल किए गए, वो इसलिए किए गए क्योंकि वहाँ पे आ, आ, इनके जो हस्बैंड थे माधवी पुरी बुच के, उनको senior advisor बनाया गया था और दो जो रीट्स हैं वो लॉन्च भी हुए, जिसको बारे में कहा गया कि वो Blackstone की तरफ से लॉन्च कराए गए।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो इस तरह से Blackstone ने अपनी एक हिस्सेदारी भी बेची 2020 में, ये भी खबर में था कि इकहत्तर सौ करोड़ रुपए उसने उस तरह से बनाए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो वो आज उन्होंने अपनी जब ये रिपोर्ट आई उसके बाद आज सफाई उन्होंने दे दी है अभी और साफ कर दिया है कि उनका इस तरह से धवल पट, धवल बुच किसी तरह से रीट्स के से जुड़ा हुआ कामकाज जो था Blackstone का, उससे उनका कोई एसोसिएशन नहीं था।
जी। न, न, कोई लेना देना जी।
जी।
आ, इसी के साथ ही एक तरफ तो IIFL की तरफ से यानी 361 की तरफ से अपना बयान जारी किया गया, फिर Blackstone ने अपनी सफाई दे दी और ये कह दिया कि धवल बुच और रीट्स के बीच में कोई संबंध नहीं है, माधवी पुरी बुच का ये जो पूरा मैटर है ये बेबुनियाद एक तरीके से करार दे रहे हैं सर इसको।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल इस समय ये भी है कि बाजार इसको कैसे देख रहा है, क्योंकि सर बाजार नियामक के ऊपर के चेयरपर्सन के ऊपर ये आरोप है, तो बाजार इसको कैसे देख रहा है, फंड मैनेजर्स इसको कैसे देख रहे थे, इसको लेकर के कहीं ना कहीं लोगों के मन में जब ये था कि कल जब बाजार खुलेगा तो क्या कुछ होना है, बाजार इस पे कैसे रिस्पॉन्स देता है, लेकिन जो एम्फी की तरफ से आई है सर, एक बयान जारी किया गया एम्फी की तरफ से, वो भी हमारे व्यूअर्स को जानना जरूरी है क्योंकि एम्फी की तरफ से जो बयान आया बड़ा बयान है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट को लेकर के कैपिटल मार्केट को नीचा दिखाने का दावा एम्फी ने कर दिया है। सर क्या बयान है, किस तरीके से एक पलटवार कहेंगे इसको शायद कि हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के ऊपर किया गया?
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज का जो इंडस्ट्री का जो एसोसिएशन है एम्फी, उसकी तरफ से ये बयान आया है। वहाँ से भी ये कहा गया है कि ये भारत के कैपिटल मार्केट को नीचा दिखाने का प्रयास है, साथ ही साथ ये देश की तरक्की को भी नीचा दिखाने की एक कोशिश की गई है हिंडनबर्ग की तरफ से, और केवल और केवल इसका मकसद सनसनी पैदा करने करना है।
हम्म। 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 जी। जी। हम्म।
और इसमें इसमें इस बयान में ये भी कहा गया कि अगर ऐसे प्रयास नहीं रोके गए तो ये देश की तरक्की के लिए एक बड़ा खतरा साबित हो सकते हैं।
जी।
साथ ही देश का जो कैपिटल मार्केट है, फाइनेंशियल सिस्टम है, वो पारदर्शी है, ट्रांसपेरेंट और सुरक्षित है, ये भी एम्फी ने कहा है।
जी। हम्म। जी।
देश में करोड़ों इन्वेस्टर्स म्यूचुअल फंड्स के जरिए पैसा लगाते हैं, अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो अब वहाँ से भी इन्वेस्टर्स को एक भरोसा दिलाने की कोशिश की गई है कि जिस तरह की खबरें आ रही हैं वो बेबुनियाद हैं और जिस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं वो उनका एकमात्र मकसद देश की जो सम्मान है या भारत का जो वो है उसको ठेस पहुंचाना है, मार्केट्स को ठेस पहुंचाने का मकसद है और कुछ नहीं है।
जी। जी। हम्म। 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 उसको ठेस पहुंचाने। जी। जी, तो कहीं ना कहीं सर एम्फी को भी इस बात का डर है कि कहीं निवेशकों का भरोसा ना टूटने लगे और कहीं बाजार पर इसका असर ना पड़ जाए।
बिल्कुल।
तो जो भी निवेशक हैं उन सबके लिए पहले ही एक डिस्क्लेमर जारी कर दिया गया है कि हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट से बाजार को फर्क नहीं पड़ना चाहिए, इन्वेस्टर्स को बेसिकली फर्क नहीं पड़ना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
ये कैपिटल मार्केट की छवि को धूमिल करने के लिए ये प्रयास किया गया है, ऐसा एम्फी का कहना है, म्यूचुअल फंड के एसोसिएशन का कहना है।
बिल्कुल। जी।
तो जब बात इसकी हो रही है सर कि ये सारी सफाई एक के बाद एक आ रही है, सिलसिला चल चुका है, दौर चल चुका है कि रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के बाद सबसे पहले माधबी पुरी बुच ने एक स्टेटमेंट जारी किया अपने पति धवल बुच के साथ, फिर अब अडानी, गौतम अडानी ने भी एक स्टेटमेंट जारी किया, अब IIFL की तरफ से 361 की तरफ से स्टेटमेंट जारी हो चुका है, Blackstone की तरफ से हो चुका है, एम्फी की तरफ से हो चुका है।
हम्म, जी। बिल्कुल। हम्म।
सर सफाई तो बहुत सारी आ रही है, पर कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि माधबी पुरी बुच के ऊपर जो है वो मुश्किलों का दौर आ सकता है, क्योंकि जिस तरीके की रिपोर्ट आई है, क्या आप इतनी सुबह से हम ये रिपोर्ट्स देख रहे हैं, experts के व्यूज भी सुन रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, तो सर एक क्लोजिंग स्टेटमेंट कि क्या माधबी पुरी बुच अब आगे उनके लिए मुश्किल बढ़ सकती है या फिर बाजार, जैसे सब इस समय बाजार के साथ खड़े हैं, मार्केट रेगुलेटर के साथ खड़े हैं, माधबी पुरी बुच के साथ खड़े हैं, तो आगे भी लोग ऐसे ही भरोसा जताते रहेंगे?
हम्म हम्म हम्म। नहीं देखिए, सेबी की जो साख है वो इंटैक्ट है।
हम्म।
सेबी की साख पे कोई ऐसा आ, असर नहीं है कि आ, बहुत चीज़ें खराब हैं।
जी। हम्म।
जहाँ तक SEBI chief के ऊपर जिस तरह के आरोप लगे तो वो सिर्फ आरोप हैं अभी तक, किसी विसल ब्लोअर के जरिए जो बात हिंडनबर्ग कह रहे हैं अभी वो केवल हिंडनबर्ग का कहना है, वो चीज़ें ना तो पुख्ता तौर पे साबित हुई हैं ना उनका और कोई अभी अभी उसको सही तरह से ये कहा जा सकता है कि ये जो बातें कही गई हैं रिपोर्ट में ये सही है।
जी। जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी।
क्योंकि हिंडनबर्ग ने पिछले साल भी एक रिपोर्ट जारी की थी, उसके बाद अभी इसी जून में सेबी ने हिंडनबर्ग को कारण बताओ नोटिस जारी किया था, उनसे कई सवाल पूछे थे, उसके बाद अब आकर इनका रिस्पॉन्स आया है और रिस्पॉन्स क्या है, उल्टा पलटवार सेबी चीफ पे किया है।
हम्म, जी। हम्म। हम्म। जी।
तो हम कहा नहीं जा सकता कि ये कितनी सत्य है या नहीं है।
जी।
सरकार सेबी खुद अपने एंड पे, और जो हमारी भी बात हुई है सेबी के फॉर्मर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, वो भी हमारे साथ एक लाइव में ये बता रहे थे कि जो अपॉइंटमेंट की प्रोसेस है वो बहुत पारदर्शी है, नियम कायदे कानून बहुत सख्त हैं, सारे डिस्क्लोजर्स के जो नियम हैं वो बहुत सख्त हैं, और ये जो पूरी जो रिपोर्ट आई है ये फालतू की एक रिपोर्ट है और इसका कोई आधार जान नहीं पड़ता।
जी जी। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो मोटी मोटी बात फिलहाल तो यही लग रही है कि हमें अपनी संस्थाओं पे, सेबी पे, उस पे भरोसा ज़्यादा करना चाहिए जब तक कि कोई चीज़ ऐसी नहीं आती जो चीज़ों को स्थापित कर पाए।
जी जी। जी, तो आ, कोई पुख्ता जानकारी नहीं है अभी हिंडनबर्ग की, सिर्फ रिसर्च रिपोर्ट है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पूर्व जो रह चुके हैं सेबी के, वो हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने बात बताई। और ऐसा ही मानना सर कई मार्केट experts का है, वो ये जरूर कह रहे हैं कि सेबी के ऊपर भरोसा बनाए रखें।
बिल्कुल बिल्कुल।
सेबी चीफ ने भी अपनी तरफ से यही बात कही है कि मार्केट रेगुलेटर पर भरोसा बनाए रखें और ये सब जो है वो छवि को धूमिल करने की कोशिश की जा रही है। क्या कुछ होता है इस मामले में आगे, अब ये देखने वाली बात होगी। सफाई का दौर, सफाई का सिलसिला शुरू हो चुका है, एक के बाद एक बयान आने शुरू हो चुके हैं हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट पर। साथ ही साथ जिन बड़े कंपनीज का, जिन बड़ी इंस्टीट्यूशंस का नाम इस रिपोर्ट में लिया गया, उन्होंने भी अपने बयान जारी कर दिए हैं। लेकिन अब क्या कुछ और होता है इस मामले में, क्या ये मामला बस इसी तरह उठ करके दब जाएगा या फिर कुछ एक बड़ा एक्शन लिया जाएगा इसके ऊपर, ये सब कुछ आने वाले समय में तस्वीर साफ होगी। तब तक के लिए आप देखते रहिए biztak और आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।